तूफानों से झुके नहीं, झुके नहीं, झुके नहीं, कदम कभी डिगे नहीं। ओ तूफानों से झुके नहीं, कदम कभी डिगे नहीं, राह में रुके नहीं, आसमां से बुलंदी तक, कोशिश से कामयाबी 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 तक।
नमस्कार, कोशिश से कामयाबी तक में आज आपका स्वागत है। मैं हूं किरन जुनेजा। कोशिश और कामयाबी का चोली दामन का रिश्ता होता है। जहां कोशिश है वहां कामयाबी है। हमारे आज के कलाकार की कुछ भी ऐसी ही कहानी है, तो आइए उनका एवी देखते हैं।
तीन सितंबर 1976 को बॉलीवुड एक्टर सुरेश ओबेरॉय और मां यशोधरा ओबेरॉय के घर जन्मे विवेक ओबेरॉय ने न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से एक्टिंग में मास्टर्स डिग्री हासिल करने के बाद फिल्म कंपनी में जबरदस्त किरदार अदा करके फिल्म जगत में अपना पहला कदम रखा। उसके बाद साथिया, दम, रोड, ओंकारा और कुर्बान जैसी फिल्मों में अपनी बेहतरीन अदाकारी के बल पर उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में अपना एक अलग स्थान बना लिया। फिल्मों के अलावा विवेक कई सामाजिक सेवाओं में कार्यरत हैं, जिनमें सुनामी पीड़ित लोगों को फिर से बसाने तथा कैंसर पेशेंट्स एड एसोसिएशन के साथ कार्य करना भी शामिल है। विवेक ओबेरॉय World Health Organization के लिए एंटी टोबैको स्पोक्सपर्सन के तौर पर भी कार्य कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं कोशिश से कामयाबी तक के उनके इस दिलचस्प सफर की दास्तान।
तो ये थे विवेक ओबेरॉय। अब चलिए उनसे मिलते की सक्सेस के बारे में।
जी।
लेकिन मैंने आपको जब पहली बार देखा था तो आप शायद इतने से थे।
जी मैम।
I know कि आपके फादर आपको सेट्स पे नहीं लाते थे, आपकी फैमिली आपको फिल्मों से कुछ दूर ही रखती थी, लेकिन तो भी एक आध बार मैं आपके घर आई थी और तब मैंने आपको देखा और उस वक्त मैंने सोचा कि ये बहुत गुड लुकिंग बच्चा है, I am sure ये एक्टर बनेगा।
जी। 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 <laughs> Thank you ma'am.
और वो बात सच हुई। तो ये बताइए कि ये जानते हुए कि आपकी फैमिली आपको फ़िल्मों में नहीं डालना चाहती थी, तो बचपन से ही क्या आपको इस बात का शौक़ था?
मैम, सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि आप तब भी इतनी खूबसूरत लगती थी और अब भी ऐसी हैं।
<laughs> Thank you.
मम्मी की जो फैमिली है वो सब बिजनेस
कम्युनिटी है।
कम्युनिटी के रहे हैं, तो फिल्मों से उनको थोड़ा सा वैसे भी डर लगता था। वो थोड़ी सी हमेशा उनको लगता था कि बच्चे अगर फिल्मी हो गए तो फिर पढ़ाई नहीं करेंगे, और पढ़ाई लिखाई उनके लिए बहुत अहम था।
हम्म।
मेरे पिताजी उनके परिवार में ब्लैक शीप थे, क्योंकि आई थिंक वो अकेले थे जो इस इंडस्ट्री में आ गए।
हाँ।
बाकी सब आईआईटी के पास आउट्स हो गए, सब न्यूरो सर्जन्स बन गए, पीडियाट्रिक सर्जन्स बन गए। कोई uh, उनकी जो बड़ी बहन है वो बैंगलोर में जो टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है uh, उसकी पहली लेडी डीन बनी। सो ये इतने पढ़े लिखे लोगों के बीच में, बिल्कुल, तो इतने पढ़े लिखे लोगों के बीच में उनको लगा कि नहीं, मेरा बेटा भी साइंटिस्ट बनना चाहिए, आगे चल के उसको भी कुछ करना चाहिए।
तो प्रोफेशनल्स एंड बिजनेस, हाँ।
तो आई थिंक कहीं ना कहीं मम्मी के हमेशा मन में, जहन में ये रहता था कि ज़्यादा फिल्मों के सेट्स पे जाएगा तो ज़्यादा इन चीज़ों की तरफ आकर्षित हो जाएगा। और फिर आ, मैं बदमाश भी काफ़ी था बचपन में, तो उनको लगता था कि ये बच्चा जल्दी बिगड़ जाएगा।
हाँ। <laughs> अच्छा, कोई एक आध बदमाश बदमाशी वाली कहानी भी हमें सुना दीजिए बचपन की।
उफ, स्कूल में एक्चुअली मेरा कॉम्बिनेशन थोड़ा सा डेंजरस था, क्योंकि पढ़ाई लिखाई में काफ़ी तेज़ था मैं। आ, स्कूल में हमेशा टॉप थ्री में आता था, और जो सब्जेक्ट्स पसंद होते थे, जहाँ मेरी रुचि होती थी, उन सब्जेक्ट्स में पूरे स्कूल को टॉप कर लेता था। लेकिन जहाँ पढ़ाई लिखाई में टॉप करता था, वहाँ बदमाशी में भी टॉप करता था। <laughs> तो मेरे किस्से थोड़े से काफ़ी वहाँ पे लेजेंडरी से हो गए हैं स्कूल में। आ, हमारी एक बहुत प्यारी टीचर हुआ करती थी, जो हमेशा टिफ़िन का बॉक्स लेके आया करती थी अपने घर से। तो मस्ती की एक हद ऐसी हो गई थी, आई थिंक मैं शायद चौथी या पाँचवीं कक्षा में था जब मैंने उनके टिफ़िन बॉक्स को चुराया। टिफ़िन बॉक्स चुरा के अंदर से खाना खा लिया पूरा। खाना खा के रख दिया खाली टिफ़िन बॉक्स, यहाँ तक ठीक था। एक दिन मैंने क्या किया, कॉलेज के ग्राउंड में से कॉकरोच और छिपकली को पकड़ के उस टिफ़िन बॉक्स के अंदर डाल दिया और वापस मैम के बैग में रखा।
ओह my God!
और जिस तरह मैम ने लंच ब्रेक में बिल्कुल इनोसेंट सी थी, उनको पता भी नहीं क्या हो रहा है, उन्होंने खोला और वो चीख मुझे <laughs> आज भी याद है उनकी।
oh God! तो फिर पनिश हुए आप उसकी वजह से?
अरे बहुत पनिश। मुझे याद है कि मेरे मेरा असली नाम जो है वो विवेकानंद ओबरॉय है।
हाँ।
आ, स्वामी विवेकानंद जी के आ, आ, पीछे मुझे आ, नाम दिया गया ये। तो वो हमेशा मुझे विवेकानंद ही बोलती थी। तो विवेकानंद बोलने के बाद उन्होंने कहा, तुम विवेकानंद की किताबें पढ़ो, पढ़ो, वो कितने अच्छे इंसान थे और तुम ऐसे काम करते रहते हो।
तो मुझे बहुत डांटती थी बट बहुत प्यार भी करती थी। और उनका मैं एक तरह से फेवरेट स्टूडेंट भी हो गया था क्योंकि उनकी क्लास में हमेशा टॉप करता था मैं ज़्यादा।
इंटरैक्शन भी ज़्यादा हो जाता है जब आप नॉटी होते हैं तो <laughs> थोड़ा-सा।
प्रिंसिपल के ऑफिस में मुझे कभी बुलाया जाता था प्रोत्साहन देने के लिए, कभी अप्रिशिएट करने के लिए कि भैया आप फ़लाने कॉन्टेस्ट को जीत गए, साइंस एग्जीबिशन में आपने फर्स्ट प्राइज़ गोल्ड मेडल जीता है, आ, स्कूल को रिप्रेजेंट किया है स्टेट लेवल पर या नेशनल लेवल पर। और कभी मुझे बुलाया जाता था कि तुम्हारी इतनी सारी लिस्ट है कंप्लेंट्स की। तो it was always a confusing ride.
तो मम्मी-पापा को भी बुलाया गया 1-2 बार शिकायत करने के लिए कि आपका बेटा इतना परेशान करता है हमको?
और मम्मी क्या उस ज़माने में अब की तरह नहीं है जहाँ पापाओं को जाना पड़ता है।
हाँ।
उस ज़माने में ऐसा होता था कि पापा बिजी है शूटिंग में तो मम्मी को ही बैरल फेस करनी पड़ती थी, तो वो जाया करती थी और उनको हमेशा टेंशन होती थी, अब क्यों बुलाया प्रिंसिपल ने, तारीफ करने के लिए बुलाया है या डांटने के लिए बुलाया है, कंफ्यूज रहती थी वो।
शूटिंग में, हाँ। हाँ।
क्या होता है जिसका बच्चा अगर बदमाश है तो बदमाश है, अगर तेज़ है तो तेज़ है, तो आप कम से कम उस नॉलेज में आप शांत तो हैं कि आपको पता है कि ये सिचुएशन है।
हुँ, हुँ।
उनका हमेशा पता नहीं होता था किस तरफ से फायर आएगा, बुरा।
<laughs> अच्छा कि बुरा। अम, एक बेटे और माँ का रिश्ता हमेशा अ, बहुत ही अ, क्लोज़ रिश्ता होता है।
जी।
माएँ थोड़ा-सा फ़ेवर करती हैं बेटों को हमेशा।
जी। जी।
तो आपका रिश्ता आपकी मदर के साथ कैसा था?
मेरी बहन हमेशा यही कहेगी।
<laughs> कि मम्मी तुम्हें फ़ेवर करती हैं।
<laughs> हमेशा।
<laughs>
आई थिंक एक मम्मी uh, जब बहुत छोटी थी उम्र में तब uh, मैं हुआ, I think she was only twenty, बीस साल की थी। और हमारा एक रिश्ता uh, माँ बेटे के साथ साथ एक दोस्त का भी रिश्ता रहा जब मैं टीनेजर बना।
हुँ।
uh, मुझे याद है कि जब मैं अपने टेंथ स्टैंडर्ड के बोर्ड एग्जाम्स दे रहा था तो मम्मी का फेवरेट सब्जेक्ट हुआ करता था हिस्ट्री, वो खूब पढ़ती थी।
हुँ। हाँ।
और उनका हमेशा ये एक, उनके मन में हमेशा ये था कि मैं सिर्फ ग्रेजुएशन कर पाई, अपनी एमए नहीं कर पाई, और एमए हिस्ट्री करना था उनको।
हाँ।
तो मुझे याद है जब मैं अपने बोर्ड एग्जाम्स की पढ़ाई कर रहा था तो मैंने उनको प्रेरणा दी। मैंने कहा मामा मैं तो पढ़ ही रहा हूँ, आप भी मेरे साथ पढ़ो, why don't you give your MA history exams.
MA History exam.
So actually she applied.
हाँ।
और उस समय ऐसा हुआ कि हम एक दूसरे के लिए कॉफ़ी बनाया करते थे, हम एक दूसरे को अवेक, मतलब वो स्टडी पार्टनर होता है ना कि भाई आप जागो अब, you know मैं सो रहा हूँ दो घंटे के लिए, हाँ बिल्कुल मैं रेस्ट ले रहा हूँ, अब आप रेस्ट ले लो।
हाँ। <chuckles> हाँ, हाँ। जागो अब मैं हाँ, मैं अलार्म लगा दूँगा। हाँ।
तो एक घर में ही स्टडी स्टडी पार्टनर हो गया था।
हुँ।
लेकिन एक चीज़ मैंने नोटिस की, मम्मी बहुत कम उम्र में उनका सामाजिक कार्यों से लगाव बहुत जल्दी, बहुत कम उम्र में लग गया।
हाँ।
और जो एक चीज़ मैं कभी, जैसे कहते हैं ना औरत की जो शक्ति होती है, एक नारी शक्ति, आम, वो शक्ति और वो ममता का जो कॉम्बिनेशन है सामाजिक कार्यों में, वो अनबीटेबल है।
हुँ।
जिस तरह से वो निस्वार्थ भावना से हॉस्पिटल्स में जाकर कैंसर से पीड़ित लोग, वो लोग जो शायद अपनी जीवन के आखिरी स्टेजेस में हैं उन लोगों की ज़िंदगी में छोटी छोटी चीज़ें करती थी वो। जैसे कोई कैंसर पेशेंट है, वो कहता है मुझे फ़लानी चीज़ खाने के लिए पसंद है, तो वो भिंडी की सब्ज़ी बना के ले जाएंगी उनके लिए घर से, उनको खिलाएंगी, उनके साथ एक घंटा बैठेंगी, पूछेंगी कैसे हो, वो बोलेंगे मुझे ये किताब पसंद है या वो पोएट्री पसंद है, तो वो उनके लिए पढ़ती थी।
हम्म।
So she almost became like a friend जो हॉस्पिटल में जाके इन लोगों का दुख बांटती थी, उनकी कंप्लेंट सुना करती थी, क्योंकि ज़िंदगी में लोगों की लाइफ इतनी बिजी हो जाती है कि वो चाहे अपना कितना भी करीबी हो, इंसान बाद में भूल ही जाता है। और अस्पताल में जितना लंबे आप रहो, छः महीने आठ महीने अगर आप अस्पताल में रहें, तो लोग अपनी लाइफ में बिजी इतने हो जाते हैं कि फिर वो
बिजी हो जाते हैं। दो चार छः दिन आठ दिन दस दिन तक वो आएंगे, बैठेंगे, जाएंगे, लेकिन अगर ये लंबा है तो उनके लिए मुश्किल हो जाता है।
तो वो ये किया करती थी and she used to fill that gap. और मुझे आज तक मैं ये बिलीव करता हूँ कि जहाँ तक फिल्म्स हैं तो ऑफ कोर्स पापा का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रहा, my father is my hero, हर बेटे का हीरो उसका फादर होता है। लेकिन ह्यूमैनिटी की जब बात आती है, to be a good human being, एक अच्छे इंसान की जब बात आती है, तो मैं मानता हूँ कि my mother is my inspiration, my mother is my hero. और मुझे आज जो भी मुझे इज़्ज़त मिली है आ, आ, सामाजिक कार्यों के लिए, मुझे लगता है कि उसकी नींव की ईंट जो है वो मेरी माँ है।
हम्म। हम्म। लेकिन ये भी है कि जैसे वो तो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि आप फिल्म लाइन में आए, और आपने हर वो काम किया जो वो नहीं चाहती थी।
जी।
हाँ? <laughs> तो <laughs> चलिए कुछ तो अच्छा किया ना आपने मॉम की तरफ से।
<laughs> एक्सेप्ट शादी। जी।
तो आ, जब आप ये सब कर रहे थे, मतलब आपने कोर्स किया, ये किया, वो किया, उस दौरान आपकी मदर ने इस सिचुएशन को कैसे हैंडल किया?
आई थिंक जैसे मैंने कहा कि हम दोस्त भी थे, तो मॉम के साथ क्या होता था कि एक पॉइंट तक वो मॉम रहती थी और डांटती थी, मैंने कहा ना नहीं, फिर उसके बाद वो पिघल जाती थी और पिघलने के बाद मैं उनसे प्यार से फुसला के पटा के उनको बोल देता था, मामा मुझे करना है, ये मेरी एक इच्छा है या मेरा एक सपना है।
हम्म। हाँ। हाँ। तो आपने जो कुछ भी किया मॉम की परमिशन के साथ किया।
बिना आशीर्वाद के तो कोई सक्सेस नहीं पाता।
सक्सेस।
मुझे वो बहुत विश्वास है, मुझे ऐसा लगता है कि
ये संस्कारी बातें हैं, बहुत सारे इस, ऐसी बातों में बिलीव नहीं करते, लेकिन ये आ, संस्कारी बातें हैं।
मुझे ऐसा लगता है क्योंकि आशीर्वाद सिर्फ एक शब्द नहीं है, एक एनर्जी है, एक ऊर्जा है।
हाँ। हम्म।
और मुझे लगता है कि जब आपके पेरेंट्स के अलावा इस दुनिया में आपको उस हिसाब से, उस सेल्फलेसनेस के साथ, निस्वार्थ भावना के साथ कोई प्यार नहीं कर सकता।
कोई नहीं कर सकता, सिर्फ माँ बाप।
जो आज मैं जब बाप बन गया हूँ तो मुझे वो एहसास हो रहा है, महसूस हो रहा है कि हाउ हम बच्चों को हमारी हर ज़रूरत के आगे रखते हैं, हमारी ज़रूरतें पीछे हो जाती हैं।
हाँ। हम्म।
तो वो चीज़ मेरे लिए हमेशा अहम रही कि माँ और डैड के बिना आशीर्वाद के, उनके सपोर्ट के, मुझे लगा ये मेरी सबसे बड़ी शक्ति है। तो मैं कभी ऐसा कोई काम नहीं किया मैंने।
हम्म। इसके बगैर मैं कर नहीं पाऊँगा। आ, इस अच्छे नोट पर हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
Koshish Se Kaamyaabi Tak.
ब्रेक के बाद कोशिश से कामयाबी तक में आपका स्वागत है। मैं हूं किरन जुनेजा और आज हम बात कर रहे हैं विवेक ओबेरॉय से। तो as we were discussing Vivek, family के बारे में बात कर रहे थे, फादरहुड के बारे में बात कर रहे थे।
जी। जी।
रिसेंटली ही आपको एक बेटी हुई है, uh, उसके बारे में ज़रूर बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम चलते हैं आपके करियर के बारे में कुछ बातें करते हैं।
जी। जी।
तो uh, आप सबसे पहले uh, बाहर क्यों गए, अमेरिका क्यों गए कोर्स करने के लिए? आपने डिग्री हासिल की वहाँ से पोस्ट ग्रेजुएशन की एक्टिंग में।
जी।
तो
आई थिंक वो कहीं ना कहीं मैम वो एक एक हैप्पी एक्सीडेंट था, सेरेंडिपिटी था वो। एक मैं एक कॉलेज के दिनों में एक बहुत खूबसूरत लड़की हुआ करती थी जो एक एडवर्टाइजिंग फर्म में काम किया करती थी और मॉडल्स ढूंढ रही थी वो, क्योंकि एक विदेश से, न्यूयॉर्क से एक एडवर्टाइजिंग कंपनी आई हुई थी, एक डायरेक्टर और प्रोड्यूसर आए हुए थे जिनको एक इंडियन लड़का चाहिए था और उसके क्या दस लड़कों में से एक बीमार पड़ गया, शॉर्ट पड़ गया।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं उस लड़की को डेट पे ले जाने के फिराक में था और वो मुझे कह रही थी कि आप अगर मेरी अभी मदद कर दें, you become the tenth boy, नहीं तो मेरी नौकरी जाएगी।
हम्म। हाँ।
तो मैंने कहा कहाँ फंसा रही हो ऑडिशन ऑडिशन के चक्कर में?
हाँ, हाँ, हाँ।
तो कहती है कि ऑडिशन ख़त्म हो जाए उसके बाद वहीं से हम चलेंगे। तो मैं उस लालच में वहाँ गया और जैसे ऑडिशन हुआ तो मैं सीरियसली ले ही नहीं रहा था ऑडिशन को, मैं तो बस अटेंडेंस मारने गया था। तो ऑडिशन में मैंने कुछ इस तरह से परफॉर्म किया वो पीस जो उन्होंने दिया कि उनको पसंद आ गई बात। उन्होंने कहा हमको बाकी के नौ लड़के नहीं चाहिए, हमको तो यही चाहिए लड़का। अब मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने बोला ये तो लेने के देने पड़ गए। वो कहते हैं आप कहाँ के हो? तो मैं तो कहा मैं बॉम्बे का हूँ, आप न्यूयॉर्क ले जाएंगे शूट करने के लिए? तो कहा हाँ न्यूयॉर्क ले जाएंगे हम शूट करने के लिए। तो फिर मेरे दिमाग में आया, मेरी मेरा हमेशा एक ड्रीम हुआ करता था, सपना हुआ करता था कि न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में Tisch School of the Arts में मुझे पढ़ना है।
हम्म।
तो मैंने कहा मुझे पैसे वैसे कुछ नहीं चाहिए, आप मेरी पहले टर्म की पैसे फीस आप दे दो, बाकी मैं स्कॉलरशिप में निकाल लूँगा। मुझे कॉन्फिडेंस था कि मैं मेहनत कर लूँगा, कुछ ना कुछ कर लूँगा। तो उनको ये बात बहुत अच्छी लगी। There was a director called Ken Nahum, was quite a popular guy, Edge Films नाम की कंपनी थी।
hmm.
तो वहाँ से हमारी एक दोस्ती हुई। वो ऐड मैंने किया, मैं घर पहुँचा, मैंने कहा डैड मैं ये ऐड कर रहा हूँ और न्यूयॉर्क जा रहा हूँ पढ़ने के लिए। तो वो कह रहे हैं ये कब डिसाइड हुआ भैया? तो ऐसे ही बैठे बैठे बात करते करते I think within weeks हमने वो ऐड शूट किया, न्यूयॉर्क गए और उसी समय नया टर्म शुरू हो रहा था और एन वाई यू के डायरेक्टर से उन्होंने रॉबर्ट क्रॉफ्ट से मेरी मीटिंग कराई, उन्होंने मेरा ऑडिशन लिया और मुझे उन्होंने मास्टर्स प्रोग्राम में डाला।
हाँ।
और उसके बाद मुझे याद है कि जब भी वीकेंड्स पे फ्री हुआ करता था तो मैं उनके वहाँ जाके काम किया करता था, एज फिल्म्स में जाके काम किया करता था।
हाँ।
तो I used to earn some pocket money by doing that.
और आपने दूसरे एरियाज ऑफ फिल्म मेकिंग भी सीख लिए इस तरीके से, डायरेक्शन हो या राइटिंग हो या जो भी है, मतलब एडिटिंग हो,
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चाहे वो डायरेक्टर के लिए कुर्सी लाना और लोगों के लिए कॉफ़ी बना के लेके आने से लेके लाइटिंग, कैमरा, सारी चीज़ें।
लेकिन क्या सब कुछ सीखा आपने। आपने वैसे ग्रेजुएशन की बॉम्बे से, आम, किस सब्जेक्ट में की ग्रेजुएशन, और उस वक्त क्या ख्याल था आपके दिमाग में?
जी कॉमर्स एक्चुअली मैं uh, जब मेयो कॉलेज अजमेर से मैं पास आउट हुआ तो ठीक ठाक स्कोर था, 82% बनाए थे। और फिर वहाँ से सीबीएसई से जब आप यहाँ पे आते हो तो आपको मुंबई में प्लस फाइव का एक सिस्टम हुआ करता था उस समय, तो आपको उसके लिए प्लस फाइव मिलते थे।
हाँ।
फिर आप नेशनल लेवल स्पोर्ट्स पर्सन थे, I was a national level boxer, तो मुझे उसके लिए प्लस टेन मिले सर्टिफिकेट्स के ऊपर।
हम्म।
फिर आप कल्चरल एक्टिविटीज़ में थे, I had got a drama talent scholarship from Eton from England, तो उसके लिए प्लस टेन मिले।
हाँ।
तो plus ten plus ten plus ten करते हुए इस तरह से I was over hundred percent.
हाँ।
तो I had walk in admission बहुत सारी जगह, मुझे स्ट्रगल नहीं करना पड़ा एडमिशन के लिए।
हाँ।
फिर मेरे दिमाग में बात आई, एक तो मैं पृथ्वी थिएटर का बहुत बड़ा फ़ैन था कि I wanted to वहाँ जाके, मुझे एक मेरा सपना था कि मैं एक दिन पृथ्वी थिएटर पे उस मंच पर परफॉर्म करूँगा।
हम्म।
और वहाँ पे मीठीबाई वाला जो क्राउड था और एनएम वाला जो क्राउड था, ये थिएटर में बहुत आगे थे, हिंदी थिएटर में।
हम्म।
तो फिर मैंने वहाँ लाइन लगाई कि मैं यहाँ पे पढ़ना चाहता हूँ। And then I got admission in Mithibai College and went on to do lot of theatre and competitive, amateur और उसके बाद प्रोफेशनल थिएटर।
theatre काफ़ी सारे। हम्म। तो आपने जो ईटन का कोर्स किया वो भी आपने कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स किया, यहाँ इंडिया में बैठ के आपने किया।
जी जी।
तो यूजुअली लोग ऐसा कुछ करते नहीं हैं, तो ये ऐसी क्या भावना थी कि आपने वहाँ का कोर्स करने के बारे में सोचा?
शुरुआत ऐसी हुई मैम कि मैं जब छोटा था तो मुझ में बहुत ज़्यादा एनर्जी हुआ करती थी। इतनी ज़्यादा एनर्जी हुआ करती थी कि मम्मी ने मम्मी को समझ में आ गई बात कि अगर इसे मैंने इसकी एनर्जी कहीं सही, हाँ कहीं सही दिशा में इसे ऑक्यूपाई और एंगेज नहीं किया तो ये मुझे हैरान कर देगा।
ऑक्यूपाइड नहीं रखा
और मैं अगर बिज़ी नहीं होता था कोई प्रोडक्टिव काम में तो फिर मेरा डेविल्स वर्कशॉप शुरू हो जाता था कि अब बदमाशी क्या की जाए, प्रैंक्स क्या किए जाए।
तो नेगेटिव। हाँ।
तो वो स्कीमिंग शुरू होने से पहले मम्मी बोलती थी इसको टाइम ही मत दो, इसको हर चीज़ में डालो।
हाँ।
तो मुझे क्लासेस में डालने लग गई।
हाँ।
वो क्लासेस में एक क्लास थी, एक बहुत ब्यूटीफुल पारसी लेडी हुआ करती थी, आंटी जर, और वो चलाती थी ये क्लासेस। और उसमें मुझे इतना मज़ा आने लग गया, इतना मज़ा आने लग गया कि आई स्टार्टेड लविंग दैट. तो एक सेशन के बदले में दो दो सेशन करने लग गया मैं।
हाँ।
एंड फिर वहाँ से उन्होंने कहा कि you are doing so well, why don't you apply for this.
Apply.
And फिर मैंने वहाँ से कॉरेस्पॉन्डेंस में वो कोर्स किया Trinity college of London से।
But tell me what is experience, एक कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स और एक लाइव जो आप जाके क्लासेस अटेंड करते हैं उसमें बहुत अंतर होता है।
जी जी बिल्कुल।
आपको मतलब वो अचीवमेंट हो ही नहीं सकती, वो सेटिस्फैक्शन हो ही नहीं सकती मुझे लगता है।
वो उसमें एक एडवांटेज ये ये था कि उनका जो सेटअप था यहाँ पे, वो यहाँ पे लोकली आप फिजिकली जाते थे और टीचर्स के साथ अटेंड करते थे। सिर्फ जो कोर्स मटेरियल है जो आपको फॉलो करना है और जो फाइनल एग्जामिनेशन है, एग्जामिनेशन के लिए क्या होता था, वहाँ से एक्रेडिटेड एग्जामिनर फ्लाई करके हिंदुस्तान आया करते थे और आपके एग्जाम्स लेते थे। और टीचर्स जो थे यहाँ के लोकल थे, लेकिन कोर्स जो था वो वहाँ से वो अप्लाई करके उस कोर्स को फॉलो किया करते थे।
Okay,
तो वो एक मिक्स होने की वजह से it was a good experience, practical experience भी रहा उसमें, डिग्री वहाँ से मिली।
it it was not bad. And और डिग्री आपको वहाँ से मिलती थी नेचुरली। अच्छा, तो अब आ जाते हैं आपकी फर्स्ट फिल्म कंपनी पर, कैसे मिली, कितनी स्ट्रगल रही उससे पहले?
जी जी।
अब जब मैं शायद पंद्रह सोलह साल का था कॉलेज में, सडनली खर्चे बहुत होने लग गए, क्योंकि आप कहीं दोस्तों के साथ जाते हो और सडनली सौ दो सौ रुपये ऐसे ही खर्चे हो जाते थे।
हम्म।
हमारे कॉलेज के समय सोशल्स हुआ करते थे, जहाँ पे पार्टीज़ हुआ करती थी और उसके लिए आपको टिकट खरीद के जाना पड़ता था, ये शोज़ हुआ करते थे।
हाँ।
तो उसमें मेरी पॉकेट मनी थी कुल मिला के महीने की पाँच सौ रुपये। अब वो मुझे लगता था कि ये बाबा आदम के ज़माने की पॉकेट पॉकेट मनी है जो अपग्रेड हुआ नहीं है।
पॉकेट मनी है, इसमें एक हफ्ता भी नहीं निकलेगा। <laughs>
और उसमें क्या था, सिर्फ बस के पैसे होते थे। और मैं हमेशा फादर से पूछता था और वो कहते थे घर में चार गाड़ियाँ हैं, लेकिन आप बस से जाओगे और बस से आओगे, ट्रेन से जाओगे ट्रेन से आओगे, क्योंकि आपको सीखना है, सब आपका है, लेकिन you have to struggle, you have to learn. क्योंकि मैंने भी स्ट्रगल किया और मैंने भी लर्न किया।
हम्म।
ज़िंदगी में कब कैसे होता है किसी को पता नहीं।
किसी पता नहीं।
तो उस फिलॉसफी की वजह से स्ट्रगल शुरू हुई। स्ट्रगल के चक्कर में मैंने कहा, मैंने मेरा थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट सा हो गया कि यार ये पाँच सौ में काम नहीं होता।
हम्म।
तो उन्होंने कहा लेना है तो लो, मरना मत लो।
हम्म।
अब ईगो में आके उस मोमेंट में तो कह दिया नहीं चाहिए, अब गुजारा कैसे होगा, <laughs> आगे काम कैसे होगा।
हम्म।
तो फिर मैंने क्या किया, छोटी छोटी चीज़ें जैसे आर टी वी सी में यहाँ पे रेडियो एंड टेलीविज़न सेंटर में जाके वॉइसिंग करने लग गया, रेडियो प्लेस करने लग गया, उधर से चेक आया करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर आ, आ, जो जितने अपने English serials, Bold and the Beautiful, Santa Barbara, Walt Disney के cartoons, Young and the Restless, ये सब जो हिंदी में डब किया करते थे, मैं उनकी जाके डबिंग करने लग गया, वॉइसिंग आर्टिस्ट बन गया।
तो सेल्फ सपोर्ट करने लगे अपने आप को खुद। हाँ, हाँ। हम्म।
तो ये सब चीज़ें करते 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 I started earning thousands and thousands and thousands. तो एक इंडिपेंडेंस सी आ गई। जब न्यूयॉर्क से वापस आया तो पिताजी ने मेरे लिए एक फिल्म प्रोड्यूस करने का प्लान किया और अब्बास मुस्तान साहब उनको साइन किया, उनको कहा कि आप एक कहानी लिखें, मेरे बेटे का लॉन्च। और यही मतलब प्रथा तो यही थी कि एक हर किस्म का मतलब डांस, एक्टिंग, ये वो सारी चीज़ें लड़का कर सकता है, उसे एक लॉन्च पैड बनाया जाए। लेकिन ये बात मुझे बहुत चुभती गई क्योंकि एक इंडिपेंडेंस सेट इन हो गई थी तब तक सोच में, विचार में। मैंने एक दिन पिताजी के साथ बात की, मुझे याद है वो आज भी। मैंने कहा ये मैं नहीं कर पाऊँगा। मैंने क्यों, क्या हुआ? आप प्रोड्यूस करोगे तो मैं ये काम नहीं कर पाऊँगा। मतलब क्यों? तो मैंने कहा आपकी ज़िंदगी भर की पूंजी है और आप इसको दाव पे लगा रहे हो, वो प्रेशर मेरे लिए इतना ज़्यादा है, I can not do it.
हम्म।
अगर कुछ ऊपर नीचे हो गया, I will not be able to forgive myself कि मेरी वजह से ऐसे हुआ।
हम्म। हम्म।
आप भी आए, आपके टैलेंट पर आपने स्ट्रगल किया, मैं भी स्ट्रगल करूँगा। तो उन्होंने कहा कि बेटा तुम्हें प्लेटफॉर्म मिला है, मैं यहाँ बैठा हूँ, क्यों स्ट्रगल करोगे, तुम्हें पता नहीं है स्ट्रगल कितनी मुश्किल बात है।
हाँ। हम्म।
लेकिन मैंने मन बना लिया था कि मैं स्ट्रगल करूँगा।
हम्म।
तो अब्बास मुस्तान साहब से हाथ जोड़कर नमन करके मैंने कहा कि एक दिन मैं आपके साथ ज़रूर काम करूँगा सर, लेकिन इन हालातों में मैं नहीं कर सकता।
हम्म।
तो उन्होंने कहा देखो बोलना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल है, और जब मैंने शुरू की स्ट्रगल तो मैम मैंने डिसाइड किया कि मैं ओबेरॉय ये शब्द यूज़ नहीं करूँगा, अपना लास्ट नेम यूज़ नहीं करूँगा, सिर्फ विवेक की तरह अपने आप को इंट्रोड्यूस करता था। I am Vivek Anand and मैं एक्टर बनना चाहता हूँ। अपना पोर्टफोलियो लेके ऑफिस में जाने लगा। अब जो आठ आठ घंटे बारह बारह घंटे की स्ट्रगल होती थी तो नानी याद आती थी।
बैठे रहो, वेट करो।
अच्छा वो फिर भी ठीक है, हमारे यहाँ हिंदुस्तान में एक चीज़ जो फ्री मिलती है ज़रूरत से ज़्यादा वो है एडवाइस।
हम्म।
आपको दुनिया भर मिलके <laughs> एडवाइस करेंगे कि भैया आप क्यों एक्टर बनना चाहते हो, मत बनो, छोड़ो, इंडस्ट्री ख़राब है, ये है वो है, आप बन ही नहीं सकते।
हाँ,
आपको क्रश भी कर देंगे, आपकी जो एक सेल्फ कॉन्फिडेंस है उसको बिल्कुल क्रश कर देंगे कि भैया कहाँ टाइम वेस्ट कर रहे हो।
हाँ, हाँ।
तो वो जो चेहरा मैंने एक इंडस्ट्री का देखा, I had never seen that before, क्योंकि हमेशा एक स्टार का बेटा था तो एक अलग चेहरा देखा। अब इस तरह से जब मैंने देखा इंडस्ट्री को तो इट चेंज माय पर्सपेक्टिव. लेकिन एक चीज़ ये हुई कि नकारात्मक होने के वजह के बदले में मैं मैंने उसे एक पॉजिटिव वे में लेकर सोचा कि अब मैं मतलब एक निश्चय और दृढ़ हो गया कि अब मैं इसको करके रहूँगा।
हम्म,
मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली थी कि राम गोपाल वर्मा साहब एक फिल्म बना रहे हैं, कंपनी।
हम्म।
मैं उनका फ़ैन था काफ़ी, सत्या फिल्म देखी थी मैंने, रंगीला देखी थी। तो मैं
विवेक जी, टाइम हमारा इस वक्त ब्रेक का हो रहा है, तो राम गोपाल वर्मा जी के बारे में हम बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
जी।
कोशिश से कामयाबी तक।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है कोशिश से कामयाबी तक में। मैं हूं किरन जुनेजा और हम बात कर रहे हैं विवेक ओबेरॉय से। तो विवेक, हम राम गोपाल वर्मा जी की कंपनी जो फिल्म है उसके बारे में बात कर रहे थे, तो बताइए वो ब्रेक आपको कैसे मिला?
जी मैं जैसे मुझे पता चला कि ये फिल्म बना रहे हैं, फ़ैन था उनका बहुत बड़ा, तो पहुंच गया उनके ऑफिस में और बड़ी मुश्किल से एक अपॉइंटमेंट मिला क्योंकि किसी से फ़ोन नहीं करवाया था, खुद चले गए थे मांग मांग के। फिर वो बुलाया उन्होंने, पाँच मिनट का समय दिया मुझे। मैंने बताया सर मैं ये ये पढ़ लिख के आया हूँ, न्यूयॉर्क से मास्टर्स किए हैं मैंने और मैं एक्टर बनना चाहता हूँ। और मैंने उनको अपने फ़ोटोज़ जो पोर्टफोलियो शॉट्स होते हैं बिल्कुल स्टाइल वाइल वाले, वो मैंने रखे हैं सामने। उन्होंने कहा, मुझे देखा, फ़ोटोज़ को देखा, उन्होंने कहा नहीं ये जो मैं फिल्म कर रहा हूँ ये बहुत ग्रिट वाली फिल्म है, बहुत रफ टफ कैरेक्टर चाहिए, बिल्कुल मुंबई का जो एक स्लम्स का झोपड़पट्टी का लड़का है ऐसा चाहिए मुझे, और आप बहुत पॉलिश्ड और फाइनली एजुकेटेड लग रहे हैं तो मैं आपको नहीं ले सकता इस फिल्म में।
नहीं होगा।
तो वही चैप्टर ख़त्म हो गया। अच्छा, एक साल की स्ट्रगल तब तक हो चुकी थी, तो मुझे वैसे ही नानी याद आ रही थी। तो मैंने कहा सर मुझे एक और मौका दीजिए, मैं थोड़ा सा होमवर्क करके वापस आऊँगा सर। तो मैंने कहा कि एक मुझे एक घंटे का समय कब मिलेगा? तो उन्होंने मुझे पंद्रह दिन बाद अगला अपॉइंटमेंट दिया कि कम आफ्टर टू वीक्स।
हाँ,
तो वो टू वीक्स का अपॉइंटमेंट लेके मैं वहाँ से निकला। अब मैंने सोचा यार ये तो एक डू और डाई मोमेंट है, मुझे ये करनी है।
मैंने क्या किया, मैंने एक बस्ती में एक खोली, जहाँ मुंबई में कहते हैं ना छोटे से झोपड़े को खोली कहते हैं, एक खोली को मैंने रेंट पे लिया, भाड़े पे लिया और वहाँ जाकर रह गया।
खोली, हाँ। हाँ।
मैंने कहा ये कैरेक्टर मुझे समझना है, कैसे रहते हैं, कैसे खाते हैं, आ, चाय कैसे पीते हैं, लोगों से बात कैसे करते हैं, लहजा क्या है इनका।
हाँ। हाँ।
तो वो चौदह दिन जो मैंने खोली में बिताए, वो ड्रम से पानी निकाल के बाहर खड़े होके नहाना, वो सुलभ शौचालय में <laughs> एक रुपये जाके दे के टॉयलेट में जाना, वो सारा जो एक्सपीरियंस था, कहीं ना कहीं मैं उस कैरेक्टर को समझने लग गया।
नहाते हैं, हाँ। हाँ।
और उस कैरेक्टर को समझकर मैंने एक दोस्त को रिक्वेस्ट किया जो फोटोग्राफर बनना चाह रहा था। मैंने कहा यार मेरे लिए ये एक फ़ोटो सेशन फ्री कर दे, मैं अगर बन गया कुछ तो मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं <laughs> आपके लिए करूँगा। तो उसने कहा कि ठीक है डन, चलो ट्रेड ऑफ हुई। तो ही केम एंड उसने मेरी फ़ोटोज़ खींची और मैंने एक कैरेक्टर का नाम था चंदू नागरे, तो मैंने कहा कि एक चंदू नागरे के जीवन में एक दिन कैसा होगा, तो उसके ऊपर एक जैसे फ़ोटो ऐसे हम बनाते हैं फोटोग्राफ्स, एक बंच बनाया।
हम्म।
अब वो बंच बना के वो फाइनली वो दिन आया जहाँ रामगोपाल वर्मा साहब के यहाँ मैं पहुँचा उनके ऑफिस। अब ऑफिस पहुँचा तो मैंने कहा मैं उसी अवतार में जाऊँगा, तो वैसे ही चप्पल, वैसे ही अजीब सी पैंट, गंदे से कपड़े, और बाहर पहुंचा तो मुझे वॉचमैन ने रोक दिया, कहाँ जा रहे हो?
हाँ। कहाँ जा रहे हो? <laughs>
तो मैंने कहा चलो ये पहली विक्ट्री हो गई, पास हो गया, क्योंकि अगर वो मुझे कह रहा है कहाँ जा रहे हो मतलब मैं लग रहा हूँ बिल्कुल।
हाँ, लग रहा हूँ, हाँ।
तो मैंने नाम दिया और फिर उनको पर्ची दी, तो ऊपर से आ गया कि हाँ भेज दो ऊपर। तो वो भी मुझे देख रहा है कि कैसे कैसे वो बुला लेते हैं राम गोपाल वर्मा जी। <laughs> अच्छा वो कांच जो लगाता है दरवाजे पे, तो दरवाजे के कांच पे मैं अपनी परछाई को देख रहा था और मुझे सडनली लगा कि यार मैं बहुत फेस बहुत क्लीन सा लग रहा है।
हम्म।
तो मैंने क्या किया, फ्लावर पॉट था वहाँ पे एक, तो फ्लावर पॉट के अंदर से मैंने मिट्टी निकाली, मिट्टी निकाल कर ना ऐसे ऐसे अपने हाथ उंगली उंगली पे मल के फेस पे भी मलने लग गया।
हम्म। मत, हाँ।
अब आप सिर्फ वो क्लोजअप सोचो उस वॉचमैन का <laughs> जो मुझे देख रहा है कि ये आदमी क्या कर रहा है यहाँ पे खड़े रह के, मिट्टी लगा रहा है अपने मुंह पे।
हाँ।
तो वो सब लगा के मैंने एंटर किया। वर्मा जी की ऑफिस के दरवाजे के बाहर खड़े रहकर ऊपर वाले का नाम लिया, एक हाथ में वो सारे फोटोज़ का बंडल और एक मुंह में बीड़ी लगाई और कैरेक्टर बन के बिल्कुल एंटर किया, बिल्कुल उसी एटीट्यूड में वॉक इन करके कुर्सी खींची, कुर्सी पे बैठ के पैर सीधा उनके टेबल पे रख दिए। टेबल पे रख के मैं ऐसे बीड़ी फूकते हुए उनको देख रहा हूँ और बंडल फोटोज़ का मेरे हाथ में है। वो मुझे देख रहे हैं कि कौन आया है, समझने की कोशिश कर रहे हैं, याद करने, मुझे एक ही बार देखे थे इससे पहले।
हाँ, हाँ।
फिर मैंने ऐसे ही बंडल फेंका स्टाइल में उनके डेस्क पे और मैंने कहा कि थोपड़ा क्या देखता है, फोटो देख फोटो।
टेबल पर।
और ऐसे बीड़ी इधर उधर, अंदर से तो धक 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 हो रहा था, इतना नर्वस था मैं कि क्या रिएक्शन आएगा पता नहीं, पर वो फोटो देखने लग गए। और फिर उन्होंने इस निराले अंदाज को अपनाया और कहा कि ऐसा ऑडिशन मैंने आज तक नहीं देखा, मैं आपको साइन कर रहा हूँ। जैसे ही उन्होंने मुझे कहा कि सर पक्का, तो उन्होंने कहा पक्का।
सर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं सुरेश ओबेरॉय जी का बेटा हूँ और मैं चाहूँगा कि आप एक बार उनको फ़ोन कर दो और उनको कह दो कि मुझे ये मतलब रोल मिल गया।
रोल मिल गया है।
तो वो कहा अरे तुम सुरेश जी के बेटे हो, बताया क्यों नहीं? तो मैंने कहा सर मैं ऐसा चाह रहा था कि मैं अपने बलबूते पर कर पाऊँ।
हम्म।
तो इस बात ये बात उनको अच्छी भी लगी। उन्होंने कहा कि चलो मेरे साथ मेरी गाड़ी में बैठो। गाड़ी में बिठाया और सीधा ले गए मेरे घर।
हम्म हम्म।
और फादर को गार्डनिंग का बहुत शौक है, तो उस दिन शॉर्ट्स में <laughs> डैड पेड़ों को पानी दे रहे थे और राम गोपाल वर्मा साहब एंटर करे, अरे रामू जी आप ये वो वगैरह सब उनकी बातें हुई।
हाँ। <laughs> पानी दे रहे थे।
कहा कि मैं आपके बेटे को साइन कर कर लिया हूँ। तो फादर बहुत इमोशनल हुए और मुझे याद है आज तक रामू जी ने उनसे कहा कि आपका बटुआ निकालिए। तो उन्हें बटुए बटुआ तो है नहीं, जेब में पैसे कितने हैं? तो उन्होंने ऐसे शॉर्ट्स में जेब में हाथ डाला और दस रुपये निकले।
हम्म।
रामू जी ने उनके हाथ से दस रुपये लिए और मेरे हाथ में पकड़ाया और क्या तुम्हें साइन कर दिया, <laughs> ये लो दस रुपये।
हाँ।
वो दस रुपये मेरे पास आज भी है।
ओह गॉड, अमेजिंग अमेजिंग।
तो ऐसे मुझे मेरी पहली फिल्म ऐसे मिली।
आपका बिल्कुल पैरेलल रोल था with Ajay Devgan, it was a big role.
ji, Ajay Devgan
तो um, ये तो आपकी जर्नी शुरू हुई। इसके बाद जो नेक्स्ट फिल्म आपकी थी, जो साथ साथ आपने ऑलमोस्ट पैरेलल की, वो एक रोमांटिक फिल्म थी।
जी, साथिया या
तो यहाँ आप प्ले कर रहे हैं एक गुड हार्टेड लेकिन एक गैंगस्टर जो कि rough tough street boy type है, और वहाँ आप प्ले कर रहे हैं एक बहुत अच्छा यंग रोमांटिक हीरो।
गैंगस्टर, यस जी।
तो यहाँ से वहाँ की ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होती है और ये रोल में आपको लिया गया तो आपको वहाँ कैसे साइन किया गया?
वहाँ ऐसे हुआ कि शाद अली और मैं स्कूल साथ गए थे बचपन में, तो बहुत पुराने दोस्त भी हुआ करते थे। और एक दिन उसका मुझे फ़ोन आया कि यार मेरी पिक्चर हो गई है मणिरत्नम सर की, मैं एक फ़िल्म बना रहा हूँ रीमेक। तो मैंने कहा यार वेरी गुड भाई, तेरा भी करियर शुरू हो गया, मेरा भी शुरू हो गया। तो हम मिलते थे ऐसे ही एक दूसरे के साथ सेलिब्रेट करने के लिए कि भाई हम दोनों का काम शुरू हो गया। एक दिन उसका मुझे इमरजेंसी में फ़ोन आया। अच्छा मेरी शूटिंग अभी शुरू हुई थी, हाल ही में शुरू हुई थी, और उसने मुझे कॉल किया और बोला कि यार तेरी मदद चाहिए। बोला हाँ बता, what can I do for you. तो उसने कहा कि यार वो जो मेरे फिल्म में स्टार करने वाले थे हीरो, वो तो मना कर रहे हैं। तो मैंने कहा मतलब मतलब मेरा करियर ऐसे ही चौपट हो जाएगा, बंद हो जाएगा मामला, you have to act in this. तो मैंने कहा what do you mean you have to act in this, मेरी तो पिक्चर शुरू हो गई यार, मैं कंपनी कर रहा हूँ। कर नहीं यार भाई you have to help me out. तो मैंने कहा बिल्कुल नहीं, पॉसिबल ही नहीं है यार, मैं अभी मैं बिगिनर हूँ, मैं थोड़ी जाके उनको कहूँगा कि डेटें दो ये वो सब करो, मैं लफड़े में नहीं पड़ना चाहता।
नहीं होगा, हाँ।
तो उन्होंने कहा एक बार फिल्म तो देख ले। तो मैंने फिल्म देखी। अब मणिरत्नम साहब वो फिल्म कैसे बनाते हैं आप भी जानते हैं, is a magician.
हम्म,
अब वो फिल्म देख के मैं दीवाना हो गया।
हाँ।
अब वो मेरे सर पे भूत सवार हो गया कि यार ये फिल्म करनी है।
हाँ।
फिर मैंने कैसे भी जाके बहुत प्यार से समझाया, पटाया और कुछ <laughs> और कुछ डेटें बीच बीच में छूटी।
जैसे अपनी मॉम को पटाते थे। <laughs> इसमें तो आप एक्सपर्ट होंगे।
हाँ अभी बीवी को पटा रहा हूँ।
<laughs>
<laughs> तो उसमें कुछ डेटें एडजस्ट हुई और साथ में दोनों फिल्में पैरेलली चली।
जो स्टारडम है उसको आपने कैसे हैंडल, मतलब first few times must have been very difficult.
एक नशा सा होता है और शुरुआत में ना आपके बिल्कुल दिमाग में चढ़ जाता है, आपके सर चढ़ के नाचने लगता है। और आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें, जैसे जब आपकी फ़िल्म फेल हुई, जब मेरी एक फ़िल्म फेल हुई थी और मैं आ, पहली बार एक फ़िल्म फ्लॉप हुई मेरी, तो मैं फादर के पास गया और मैंने कहा फ़िल्म फ्लॉप हो गई है, now I have had a flop film. तो काफ़ी लो सा हो गया था मैं। डिप्रेशन तो होता ही, आप एक साल भर काम करते हैं और लोगों ने हफ्ते भर में रिजेक्ट कर दी पिक्चर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, और आपके लिए तो मतलब हाँ।
फिर मैं, और हमारे देश में थोड़ा सा पर्सनल होता है, आपको प्यार करते हैं तो भी बहुत पर्सनली करते हैं। आपको नहीं पसंद आया, गुस्सा आया कि आपने ऐसी पिक्चर क्यों बनाई, तो बहुत पर्सनली आपको डांट देते हैं लोग <laughs> कि हमारा हक है भाई, हम पचास रुपये सौ रुपये देके टिकट खरीदें, आपने ऐसे बकवास फिल्म क्यों की, सीधा पूछ लेते हैं।
हम्म
तो मुझे याद है मेरे पिताजी ने मुझे दो चीज़ें कही जो मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी में ऐसे अपने पास होल्ड करके रखा है। एक तो उन्होंने कहा है कि तुम फेल नहीं हुए, तुम्हारी एक अटेम्प्ट फेल हुई है, ये याद रखो।
हम्म।
सक्सेस भी तुम्हारा नहीं है, तुम एक अटेम्प्ट में सक्सेस हुए, और फेलियर भी तुम्हारा नहीं है, तुम एक अटेम्प्ट में फेल हुए। तुम्हारा क्या काम है? अटेम्प्ट करते जाना, काम करते जाना, कोशिश करते जाना, कोशिश से कामयाबी तक।
<laughs> तो इस अच्छे नोट पर हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
कोशिश से कामयाबी तक।
कोशिश से कामयाबी तक में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। मैं हूं किरन जुनेजा और आज हम बात कर रहे हैं विवेक ओबेरॉय से। इतने सीरियस रोल्स, रोमांटिक रोल्स करके फिर आपने थोड़ा सा एक शिफ्ट किया कॉमेडी की तरफ, तो आपको पहला कॉमेडी का रोल जो बहुत ही हिट हुई फिल्म मस्ती, उसमें मिला, तो वो रोल आपके पास कैसे आया?
जी। जी।
बिकॉज कोई कैसे सोचेगा कि आप कॉमेडी भी कर सकते हैं?
एक्चुअली इंदू जी और अशोक जी के साथ मैं एक लव स्टोरी डिस्कस कर रहा था। लव स्टोरी के चक्कर में उन दिनों मैं युवा शूट कर रहा था मणिरत्नम सर के साथ।
हम्म
तो वो चेन्नई आए और मुझे वो स्क्रिप्ट सुना रहे थे और मुझे वो स्क्रिप्ट उतनी समझ नहीं आ रही थी। मुझे लगा नहीं कुछ और इसमें काम बाकी है। बैठे बैठे मैंने कहा और क्या किन चीज़ों पे काम कर रहे हो? तो उन्होंने कहा हम एक फिल्म बना रहे हैं ये मस्ती। मैं कहा क्या स्टोरी है? तो बताने लग गए स्टोरी। तो मैं हंसा, इतना हंसा स्टोरी सुन के, लेकिन मैंने कहा यार लेकिन ये फिल्म मैं कैसे करूँगा, मैं कॉमेडी वो भी स्लैपस्टिक टाइप की, it's really not my space.
हम्म
तो फिर धीरे धीरे इंदू जी ने मुझे कन्विंस किया और मैं जितना सुनता गया जितना सुनता गया कन्विंस हो गया।
हाँ।
और मेरे लिए काफ़ी स्ट्रगल था क्योंकि एक पर्सनालिटी हो जाती है आपकी, एक बॉडी होती है, और बिल्कुल उसे ढीला छोड़ के जिस तरह से मस्ती में करना था, बंदर बन जाना था, वो मैंने कभी किया नहीं था।
हाँ। हाँ। हम्म हाँ।
तो वो करने में मुझे काफ़ी हिचक रही, बट धीरे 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 आई थिंक दोस्ती हुई उनके साथ, तो ज़रा कंफर्ट हुआ, कंफर्ट की वजह से मैं थोड़ा सा खुल गया और वहाँ से मस्ती सीरीज शुरू हो गई।
हम्म हाँ।
अम, उसके बाद इन्होंने पार्ट टू भी बनाई अ, जिसे कि ग्रैंड मस्ती कहा गया।
जी। जी।
तो अ, आप ये बिलीव करते थे उस वक्त क्योंकि इंडिया में ये ट्रेंड है नहीं, था नहीं, आज तो बहुत कॉमन हो गया, लेकिन ये ट्रेंड नहीं था कि आप उसका एक सीक्वल बनाएंगे और फिर एक और सीक्वल बनाएंगे, लेकिन इस इस फिल्म का सीक्वल बनाया गया।
जी जी। सीक्वल। जी। जी।
तो जब वो आपके पास आए और उन्होंने कहा कि देखिए हम सीक्वल बना रहे हैं और आप इसमें काम कीजिए, तो आपका क्या रिएक्शन था?
आठ नौ साल बीत चुके थे। मैंने कहा अब आठ नौ साल बाद कौन याद करेगा, किसे याद रहेगी कि एक फिल्म थी मस्ती, हर हफ्ते चार फिल्में आ जाती हैं।
हम्म। आ जाती।
लेकिन जब हमने फिल्म की और जो रिस्पॉन्स था लोगों का वो देखा कि हंड्रेड करोड़ क्रॉस कर गई फिल्म, इस तरह के कलेक्शंस, हालांकि ए सर्टिफिकेट फिल्म थी उसके बावजूद, then I was surprised.
हम्म।
I said कि लोगों की मेमोरी इतनी छोटी भी नहीं है।
हाँ।
एंड आई थिंक उतना लोगों को उस, वो फिल्म उतनी पसंद आई।
लेकिन ये ब- जो कॉमेडी थी दोनों फिल्में थी थोड़ी एडल्ट कैटेगरी में थी, थोड़ी सी अबव द टॉप थी, तो अ, आपको ऑकवर्ड लगा क्या ये फिल्में करते हुए?
जी। जी। बहुत, मुझे बहुत ऑकवर्डनेस हुई। मुझे याद है क्योंकि आ, कर तो दी, जब मम्मी ने कहा कि मैं तो तुम्हारी हर फिल्म देखती हूँ, मुझे भी देख, ये भी फिल्म देखनी है, तो मैंने कहा नहीं आप प्लीज़ ये फिल्म ना देखें।
हाँ। आप बताइए। <laughs>
तो मम्मी और उनकी सारी दोस्त जो मतलब मेरे लिए सब मॉम्स ही हैं, बीस पच्चीस गए फिल्म देखने।
हम्म। हाँ।
मैं तो भाग गया थिएटर से, उनको बिठाया, पॉपकॉर्न सर्व किया, पिक्चर शुरू हुई और मैं भाग गया।
<laughs>
मैंने फ़ोन ऑफ किया और भाग गया। मैंने कहा मैं ये बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा, ये सब देखेंगे और फिर मेरी तरफ देखेंगे, मतलब मैं पानी पानी हो जाऊंगा।
हाँ। अब आ, उनकी जो उन्होंने पार्ट थ्री बनाई अनफॉर्चुनेटली वो इतनी अच्छी नहीं गई, तो उसकी आप कोई पर्टिकुलर वजह है आपको लगती है कि?
नहीं गई। हाँ, आई थिंक तीन हफ्ते पहले जब फिल्म पायरेट हो गई और पायरेटेड कॉपी बिल्कुल स्पष्ट साफ सेंसर कॉपी बाहर निकल आई, और जिसने भी किया, हमें हमें प्रशासन ने बहुत मदद की, तो उसमें काफ़ी नुकसान हुआ।
ये मुझे भी सुनने में आया। हम्म। Very sad, it is really sad कि अम, और सिर्फ ये फिल्म नहीं, बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जिनको कि अ, कुछ हद तक, किसी को ज़्यादा किसी को कम नुकसान तो सबको हो रहा है पायरेसी की वजह से।
जी। जी। जी, बहुत हुआ है। पायरेसी एक कैंसर है हमारी इंडस्ट्री के लिए।
कैंसर, बिल्कुल बिल्कुल। आ, चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा आपकी फैमिली की तरफ। तो रोमांस, आपने रोमांटिक फिल्में की, तो अपना रोमांस प्रियंका जी के साथ आपका रोमांस कैसे हुआ वो हमें बताइए।
जी। आ, मेरी एक अरेंज्ड लव मैरिज है।
अच्छा।
तो मैं मम्मी को, जैसे मैंने आपको बताया कि पटाने में एक्सपर्ट सा बन गया था, मम्मी भी मुझे काफ़ी पटा लेती हैं। मम्मी का ऐसा है कि वो कुछ भी कहती हैं मुझे, मैं ना नहीं कर पाता।
हाँ।
I am never able to say no to my mom.
hmm. हम्म।
तो उन्होंने मुझे कहा कि शादी कर ले, शादी कर ले, शादी कर ले। तो लड़कियां दिखाई काफ़ी, जैसे पता भी नहीं होता था, मैं घर आया हूँ और कोई बैठे हैं सामने गेस्ट, तो मैं नमस्ते नमस्ते हेलो। फिर पंद्रह मिनट बाद समझ में आता ओ ये सेटअप है, <laughs> मतलब ये एक अटेम्प्ट है कि ये कुछ क्लिक हो जाए मामला। फिर मैंने काफ़ी मना किया कि मुझे नहीं करनी है शादी, I am happy single.
मॉम को ये मंजूर नहीं था और मैं न्यू लंदन में शूट कर रहा था और मुंबई आ रहा था वापस, तो उनका फ़ोन आया कि एक ऐसी लड़की है। मैं कहा माँ फिर से शुरू कर दिया आपने।
हाँ।
तो वे देखो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, वो इस वक्त अपने परिवार के साथ फ्लोरेंस में इटली में हॉलिडे कर रही है, आप वहाँ रुक के उसे एक बार मिल लो, मुझे लड़की बहुत पसंद है, मुझे लगता है she is the girl for you. तो मैंने कहा मामा ये देखो आप मुझे कहाँ इस संकट में डाल रहे हो, कोई हॉलिडे पे है उनके फैमिली के साथ, उसके बीच में मैं जाऊंगा मिलने। तो उन्होंने कहा मेरे लिए एक ये कर दो, उसके बाद मैं कुछ नहीं कहूँगी, I will never ask you again. तो मम्मी ने इतनी बड़ी बात कह दी, तो मैंने कहा ठीक है मैं जाऊँगा, चंद घंटों के लिए मिलूँगा, सुबह पहुँचूँगा और शाम की फ़्लाइट लेके वहाँ से निकल आऊँगा, I will catch a via.
हम्म।
तो वाया फ़्लाइट के चक्कर में वहाँ पहुँचा और पहली बार प्रियंका से मिला। अब माएँ होती हैं ऐसी हैं कि उन्हें सब पता होता है अपने बच्चों के बारे में, तो she knew, वो मिल चुकी थी प्रियंका से, तो उन्हें लगा कि ये लड़की मेरे बेटे के लिए बिल्कुल सही रहेगी।
हाँ।
आई मेट हर और पता नहीं क्या हुआ कि आधे एक घंटे के अंदर आ, ऐसी बात होने लग गई और मुझे उनकी सिंप्लिसिटी बहुत अच्छी लगी। मुझे लगा कि एक लड़की बॉलीवुड के एक लड़के से मिल रही है और बिल्कुल साधारण, ना हील पहनी है ना कोई मेकअप, बाल ऐसे ही खुले और सिंपल से कपड़ों में आई, and she was so confident and comfortable.
हम्म।
और मुझे याद है कि मैं थोड़ी सी हीरोगिरी कर रहा था, जैसे अक्सर होता है ना, आप इम्प्रेस करने के चक्कर में कुछ करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने पाँच मिनट सुनने के बाद मुझे पूछा कि आप हमेशा ऐसी बात करते हैं?
हम्म।
तो मैं <laughs> शॉक हो गया, do you always talk like this? तो मैं शॉक हो गया, मैं मतलब नॉर्मल रह लो, <laughs> नॉर्मल से बात कर लो।
हाँ। हाँ।
मुझे ये इतनी अच्छी लगी ये लड़की। और दूसरी बात मुझे याद आई थिंक जो जिस बात ने मुझे हुक किया, उसने कहा कि so tell me who you are.
हाँ। हम्म।
तो मैं कहा मैं एक एक्टर हूँ। तो she says no, that's what you do, not who you are.
hmm. हाँ।
वो तो सिर्फ आप काम करते हैं, आप अंदर कौन हो, who are you really.
हाँ। कौन? हाँ।
तो वो जब बात हुई मुझे लगा यार ये लड़की है, इसके साथ मुझे ज़िंदगी बितानी है। एंड तब जब मैंने मामा को फ़ोन किया तब मुझे इतनी एम्बेरसमेंट हुई और मामा खींच भी रही थी मेरी कि क्यों तुम तो आने वाले थे वापस, क्या हुआ?
हम्म। हम्म। हाँ।
मैंने कहा नहीं मैं दो दिन डिले करता हूँ, I want to spend some more time here.
<laughs> And चट फटाफट शादी हो गई।
हम चार जुलाई को मिले, सात सितंबर को एंगेजमेंट हो गई और उनतीस अक्टूबर को शादी हो गई।
हम्म। Wonderful, that's really nice. और आपके दो प्यारे प्यारे बच्चे हैं, एक लड़का और लड़की, बिल्कुल परफेक्ट मैरिज, परफेक्ट फैमिली ऑल्सो.
बच्चे, ये लड़की, बिल्कुल।
अच्छा ये बताइए बच्चों के बारे में कुछ, I know बहुत छोटे हैं बट कभी कभी माँ बाप बहुत यंग अर्ली इस टाइम में ही सोच लेते हैं कि मेरा बेटा ये या मेरी, आप कुछ उन पे ऐसा कुछ रखते हैं या आप उनको फ्री छोड़ना चाहते हैं जो भी करेंगे लाइफ में?
ये हम हिंदुस्तानियों की थोड़ी सी बीमारी है कि हम अपने बच्चों के ऊपर हमारे सपने थोप देते हैं और उसका वज़न काफ़ी ज़्यादा हो जाता है।
हाँ, थोप देते हैं।
मैं चाहता हूँ कि अपने बच्चों को मैं पूरा खुला आसमान दूं और इस तरह से बनूं कि वो मेरे पीठ पे चढ़कर पूरा आसमान देखें और जहां उनका मन करे उड़ जाएं।
हाँ।
पूरा हमारा आशीर्वाद, हमारा प्यार उनके लिए हमेशा रहेगा, लेकिन कभी प्रेशर नहीं देना चाहता मैं।
हाँ। वेरी गुड थॉट. अच्छा, मुझे ये मालूम है कि आप सोशल सर्विस बहुत करते हैं और बहुत यंग एज से आप इन्वॉल्व हैं बहुत सारी संस्थाओं के साथ, और ये सीख आपकी माँ ने ही आपको दी है, उनकी अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बारे में हमें कुछ बताइए।
जी जी जी। मेरी ज़िंदगी में एक बहुत डार्क पीरियड आया था, एक बहुत मुश्किल समय आया था जब फिल्मों में, पर्सनल लाइफ में बहुत कठिनाइयाँ फेस करता, डिप्रेशन सा हो गया था मुझे। और मैं माँ के पास जाया करता था, गोद में सर रखता था और रोता था कभी, और कभी कहता था कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है। तो उनका मेरे लिए जवाब था कि एक दिन बेटा मेरे साथ चलो। टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल ले गए मुझे और वहाँ कैंसर से पीड़ित बच्चे थे और मैं उन बच्चों से बात करने लग गया। पहले तो मैं शॉक हो गया क्योंकि किसी के बाल गिर गए हैं, कोई ऐसे मास्क पहन के बैठा हुआ है, किसी की आंखें लाल सी हो गई हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं।
हम्म।
लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा तो बच्चों के चेहरे पे जो खुशी मैंने देखी, जब मैंने उनके साथ उनकी स्टोरी बुक्स खोल के उनको पढ़ने लगा तो वो जो मेरे अतराफ बैठ के इतने एक्साइट हो गए। तब मुझे मेरी माँ ने कहा कि तुम्हारी प्रॉब्लम्स इनकी प्रॉब्लम से बड़ी है। तो मैंने कहा नहीं।
हम्म।
और देखो ये मुस्कुरा रहे हैं, और देखो भगवान ने तुम्हें एक मीडियम बनाया, एक माध्यम बनाया कि तुम इनकी प्रॉब्लम्स में भी इनके चेहरे पे इनके आंसू पोंछ के इनकी मुस्कुराहट ला सकते हो।
हम्म।
अब बताओ, are you lucky और यू नॉट लकी? तो मैंने कहा इतना बड़ा सौभाग्य ऊपर वाले ने दिया है। वहाँ से एक ये दिमाग शिफ्ट हुआ और मैंने सामाजिक कार्य करना शुरू कर दिया। एंड uh, उसके बाद नेवर स्टॉप्ड एंड विश्व भर में बहुत uh, इसमें ख्याति भी पाई, इज्जत पाई, और मैंने कभी इसका प्रचार नहीं किया।
आपको कुछ अवार्ड्स भी दिए गए हैं सोशल सर्विस में, फोर्ब्स ने आपके ऊपर एक आर्टिकल किया है एंड टाइम्स मैगजीन में आपको कवर किया गया है।
जी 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 जी
ये बहुत बहुत बड़ी अचीवमेंट्स हैं किसी भी इंसान के लिए, and you are already a celebrity, तो बहुत बहुत मुबारक हमारी तरफ से, Doordarshan की तरफ से, मेरी तरफ से आपको।
जी जी। Thank you ma'am, thank you.
अम, अब मैं ये जानना चाहूँगी कि सोशल सर्विस में आप आगे क्या करना चाहते हैं? I know आपने कुछ स्कूल्स भी स्टार्ट किए हैं आपकी संस्था ने, जिसमें बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, तो और सुनामी के टाइम पे मुझे मालूम है कि आपने बहुत एक्टिवली काम किया था, जिसके लिए आपको अवार्ड भी शायद दिया गया था।
जी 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 जी।
तो सुनामी के टाइम में आपने किस तरह से आ, मदद की थी उन लोगों की?
मैं जब सुनामी हुई, मैं एक्चुअली एक पार्टी से वापस आ रहा था। वो सीज़न है दिसंबर का पार्टीज़ का, और जैसे हम लोग अक्सर सोने से पहले टीवी ऑन कर लेते हैं, पाँच मिनट बैठ के देख लेते हैं क्या हो रहा है, फिर स्विच ऑफ करके सो जाते हैं। मैं स्विच ऑन किया, न्यूज़ देख रहा था। मेरी एक आदत है, चार चार बज रहे होंगे, पाँच बज रहे होंगे सुबह के, और डेवस्टेशन के ऊपर ऑलरेडी न्यूज़ रिपोर्ट्स और कवरेज शुरू हो गई थी, और मैं सो नहीं पाया क्योंकि मैं भी मुंबई में समुद्र के किनारे रहता हूँ।
हम्म।
मैंने सोचा ये तो वहाँ हुई है, लेकिन अगर मेरे यहाँ हुई होती तो क्या, मुझे कौन मदद करने आता, मेरे परिवार को कौन मदद करने आता।
हम्म।
सुबह सात आठ बजे मैं अपने कमरे से उतरा, मैंने मम्मी पापा से कहा कि मैं जा रहा हूँ चेन्नई। क्या? मैंने कहा मैं जा रहा हूँ, मुझे पता नहीं मैं क्या करने वाला हूँ, लेकिन वहाँ जाके हेल्प करने वाला हूँ। और कहते हैं कि अगर आप एक कदम लो तो ऊपर वाला बाकी सारी चीज़ें कर लेता है।
हम्म।
तो आशीर्वाद लिया, निकला, चेन्नई पहुंचा और कुछ ऐसे अपने आप सारी चीज़ें बैठ गई। ऊपर वाले ने ऐसा जादू किया कि जितने फैंस थे, लोग थे, जुड़ने लगे। 48 घंटे में हमने 14 ट्रक रिलीफ सप्लाईज, दवाइयाँ, फ्रेश वाटर, ब्लैंकेट्स, खाने पीने का सामान, ये सारी चीज़ें 14 ट्रक लोड्स भर के हम निकले देवनमपट्टनम गांव, जो सबसे वर्स्ट हिट विलेज था कडलूर डिस्ट्रिक्ट में। और वहाँ पे हमने डिस्ट्रीब्यूशन किया। जितना मैंने सोचा, जितने मैंने टेलीविजन पे देखा, जब मैं वहाँ पहुँचा मैं हिल गया था अंदर से। जो आप इंसान है, आपकी रूह जो है, आपकी आत्मा जो है, वो आत्मा बिल्कुल हिल जाती है कि आप सोच रहे हो कि ये इतने डेविस्टेशन हुआ है और हम आराम से बैठे हैं, are we really human?
हम्म।
फिर वहां से मैंने एक प्रोसेस शुरू किया कि इमीडिएट रिलीफ, रिहेबिलिटेशन। लेकिन मुझे लगा कि अब जो बच्चे थे वहाँ पे वो इतने डिप्रेस हो गए थे कि उन बच्चों की कौन देखरेख करेगा, जो सीनियर सिटीजन्स थे उनको कौन मदद करेगा, जिन लोगों के घर टूट गए हैं उनको कौन मदद करेगा। तो फिर मैंने एक दोस्त को बुलाया बैंगलोर से, जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स प्लान करता था। मैंने कहा अगर हम इसे एक मॉडल विलेज की तरह पूरा का पूरा वापस बनाएंगे तो यार भाई बहुत खर्चा आएगा। मैंने बोला खर्चा छोड़ो, पहले ये बताओ कि कैसे होगा। तो उसने एक मास्टर प्लान बनाया और फिर छः महीने मैंने वहाँ पे लिटरली टेंट गाड़ के वहाँ रहा, गांव में रहा, तमिल सीखी और लोगों से बात की। एवरीडे हम लोगों ने खाने पीने के लिए किचन शुरू किए, कम्युनिटी किचन शुरू किए। और ऐसा वो मिरेकल रहा मैम, जहाँ पे हमें लगता था कि यार सब्जी, तरकारी, आटा वाटा सब खत्म हो गया, लोग इतने ज़्यादा थे, तादाद इतनी ज़्यादा थी, हमें लगता था कि अब कल के पैसे कहाँ से आएंगे, कल का सामान कहाँ से आएगा।
हम्म। कहीं ना कहीं से इंतज़ाम हो जाते थे।
कहीं ना कहीं से कोई आ जाता था और छोड़ के चला जाता था।
हम्म।
अ डे बिफोर, चार घंटे पहले, छः घंटे पहले कोई आता था और छोड़ के चला जाता था और हमारा वो दिन निकल जाता था।
हम्म।
तो that taught me the miracle of of the universe, the miracle of जो ऊपर वाले को हम मानते हैं, तो वो सब करता है। फिर निस्वार्थ भावना से आप करो, अपने दिल से कोई काम करो, वो आपके साथ है।
हम्म। तो इसी पॉजिटिव नोट पे हम अपने शो की एंड पे आते हैं, लेकिन उससे पहले हमें करना पड़ेगा रैपिड फायर, जिसमें मैं आपसे दस सवाल पूछूंगी और आपको जवाब देना है।
अरे वाह, ओके।
आ, सबसे ज़्यादा खुशी आपको क्या चीज़ देती है?
परिवार।
आ, कहीं ज़रूरी मीटिंग हो और आप घर पे कुछ भूल गए हो, क्या करेंगे?
um, भूली हुई चीज़ को भूल जाऊंगा क्योंकि मुझे लेट होना पसंद नहीं है।
ओके। आप बहुत बिजी हो और कोई अनवांटेड गेस्ट ऐसे ही पहुंच जाए, क्या करेंगे?
आ, मुझे ना कहना आता नहीं है तो मुझे झेलना पड़ेगा।
अच्छा। um, um, बहुत भूख लगी हो और प्रियंका जी अभी तक घर नहीं पहुंची हो तो क्या करेंगे? खाना खा लेंगे या वेट करेंगे?
ज़्यादा रोमांटिक मूड में हूँ तो वेट करूँगा, ज़्यादा भूख लगी है तो कॉल करके सॉरी कह दूंगा और खा लूँगा।
<laughs> अच्छा, एक्टिंग में आपका रोल मॉडल कौन है?
मेरे पिताजी।
um, रास्ते पे गिरा हुआ कुछ दिख जाए तो क्या करेंगे?
डिपेंड्स क्या है। <laughs> अगर गोबर है तो नहीं उठाऊंगा, <laughs> अगर बटुआ है तो शायद उठा के पास के lost and found police station में दे दूंगा।
वॉलेट है। इंडिया में आपका फेवरेट हिल स्टेशन?
लोनावला।
ज़िंदगी में कुछ छोड़ना हो तो क्या छोड़ेंगे?
पुरानी बातें।
आ, अगर आप एक्टर ना होते तो क्या होते?
अगर मैं एक्टर ना होता तो यहाँ नहीं होता, और यहाँ नहीं होता तो ये सवाल नहीं आंसर कर पाता।
<laughs> बोला नहीं आपने, कोई बात नहीं। फेवरेट मिठाई, तो मीठे पे मैं एंड करना चाहती हूँ इस शो को।
ओहो, मुझे ये तो मेरी सबसे बड़ी वीकनेस है।
हाँ, क्या?
हाँ, देसी मिठाइयाँ, अजमेरी कलाकंद, बेसन के लड्डू, मथुरा के पेड़े, मैं रबड़ी, अब अब एंडलेस लिस्ट है।
हाँ, बट उसमें बेसन के लड्डू या ओ my God, oh my God, उफ,
चमचम, बंगाल का वो क्या कहते हैं, नौलेन गुरु नौलेन गुरु संदेश, मतलब एक एक कहाँ कहाँ के हर प्रांत का, साउथ का मैसूर पाक, बाप रे बाप रे बाप, बहुत बड़ी वीकनेस।
कहाँ कहाँ से आप लेके आते हैं? <laughs> ओके विवेक जी, अब आपको साइन करना पड़ेगा यहाँ अपना ऑटोग्राफ, तो आप प्लीज़ यहाँ आ जाइए और थोड़ा सा कुछ हमारे शो के बारे में लिख दीजिए।
जी। ऑफ कोर्स।